मेरे सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रैक्टिस, यानी कि practice based on articles. Articles के ऊपर मैं पहले भी दो वीडियो बना करके अपलोड कर चुका हूं, यानी कि अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है जिसमें हमने सारे रूल्स को आपको समझाया है तो एक बार जा करके उन वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं, क्योंकि ये वीडियो आपको तभी पसंद आएगी, तभी अच्छी लगेगी, तभी समझ आएगी जब आपने प्रीवियस दो वीडियो देख ली होगी। अच्छा, इसमें आज हम आपको ये समझाएंगे कि हमारा जो एग्जाम होता है, एग्जाम में आर्टिकल से रिलेटेड किस किस तरीके के एरर आते हैं, हमको कैसे डिटेक्ट करना है, कैसे पहचानना है, कैसे वाक्य में से एरर को, आर्टिकल से रिलेटेड जो एरर होगा उसको कैसे फाइंड आउट करना है, ये सब चीजें हम डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। 50 से 55 क्वेश्चंस हैं और ये 50 से 55 क्वेश्चंस ज़्यादा में ज़्यादा 30 से 35 मिनट में हम लोग इस वीडियो को ख़त्म कर देंगे, इतना तेज़ी से समझेंगे, ठीक है, एक एक कॉन्सेप्ट को। हमने पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, देखो सबसे पहला क्वेश्चन हमने रखा है, the loss of jobs is regarded by some as unnecessary. बस तुम समझ लो ये प्रैक्टिस जब आर्टिकल से रिलेटेड है तो हमें आर्टिकल पे पहुंच जाना है और बस इतना देखना है ए एन डी का प्रयोग सही हुआ है या जहां पर होना चाहिए वहां पर नहीं किया होगा, और जहां पर किया भी होगा तो गलत तरीके से किया होगा। यहां पर ही देख लीजिएगा, मैंने तुम्हें एक कॉन्सेप्ट बताया था यार, कुछ भी भूल जाओ एक चीज ध्यान रखना, ए एन को यूज करने में कभी आप कोई गलती नहीं करोगे, बस हिंदी के स्वर और हिंदी के व्यंजन ध्यान रखना। यानी कि अगर हिंदी में, हिंदी में स्वर कौन से होते हैं, छोटा आ बड़ा, छोटी बड़ी, छोटा ऊ बड़ा ऊ, ये होते हैं हमारे ए आई ओ औ अंग। तो ये हमारे क्या हैं, स्वर हैं हिंदी के जो ग्यारह होते हैं। और इसके बाद हिंदी में व्यंजन क ख ग, का से लेकर ज्ञा तक जो हमारे तैतीस होते हैं, और कहीं कहीं अगोबाहा मिला करके पैंतीस, यानी कि कुल मिलाकर के आपको ये देखना है कि भाई अगर हिंदी के स्वर आ जाए, हिंदी के स्वर आ जाए, स्वर, स्वर से मतलब नहीं है, स्वर साउंड, इंग्लिश में भले ही कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, हिंदी में अगर स्वर साउंड है यानी कि अगर वॉवल साउंड है तो लगाना है आपको एन, और हिंदी में अगर कॉन्सोनेंट साउंड है, व्यंजन साउंड है, व्यंजन की ध्वनि निकल रही है तो आपको लगाना है ए, ठीक है। तो चलो देखो, अननेसेसरी, हमने कहा अगर वॉवल साउंड है, हिंदी वॉवल साउंड है तो लगाना है आपको एन, और कॉन्सोनेंट साउंड है तो लगाना है एन, ठीक है। तो देखो नेसेसरी, लिखो जरा, नेसेसरी। तो ये ना, ता था दा धा ना, ना तो हमारा कॉन्सोनेंट साउंड है हिंदी में भाई, छोटा बड़ा पे थोड़े ना है, स्वर है नहीं, तो ये क्या है, व्यंजन है, व्यंजन से शुरू है, व्यंजन ध्वनि से शुरू हो रहा है। तो जब ये व्यंजन ध्वनि से शुरू हो रहा है, कॉन्सोनेंट साउंड से शुरू हो रहा है, लिख के देख लो तुरंत हिंदी में, तुरंत पता लग जाएगा ए आएगा कि एन आएगा। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए, किसकी जगह पर, एन की जगह पर, ठीक है, सही हो जाएगा। दूसरा वाक्य देखो, it is a quarter to ten. देखते ही समझ आ जाएगा अगर आप थोड़े से भी समझदार हो, थोड़े से भी जानकार हो इंग्लिश के, तो देखते ही पता लग जाएगा। जैसे क्वार्टर टू टेन होता है, जो क्वार्टर टू टेन होता है उससे पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, तो यहाँ पर आर्टिकल लगा दिया है, आप हटा दो, रिमूव कर दो। तीसरा क्या है, Geeta doesn't usually wear jewellery but yesterday she wore ring. अब देखो यहाँ पे सी सब्जेक्ट आया, बोर वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, और रिंग, रिंग जो है ना हमारा वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, सिंगुलर, सिंगुलर काउंटेबल नाउन है दोस्तों। और जब रिंग हमारा सिंगुलर काउंटेबल नाउन है और इसका जिक्र वाक्य में पहली बार ही हुआ है, इधर देखो ध्यान से, इससे पहले इस रिंग शब्द का जिक्र इससे पहले वाले वाक्य में कहीं हुआ है? Geeta does not usually wear jewellery but yesterday she wore. देखो कहीं पर भी रिंग का जिक्र नहीं हुआ। तो मैंने तुम्हें बताया था जब कोई भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन वाक्य में पहली बार यूज हो रहा हो तो उससे पहले हम ए एन का प्रयोग करते हैं, और यहाँ पे नहीं है तो ए का प्रयोग कर लेंगे। अच्छा एन का क्यों नहीं किया? क्योंकि रिंग को हम लिखेंगे तो रा, और रा देखो कहाँ पहुंच गया, हमारा कॉन्सोनेंट साउंड पे पहुंच गया, तो इसलिए ए। यहाँ पे बोर के बाद में क्या लगा लो, ए लगा लो, a ring, she wore a ring, ठीक है। अगला फोर्थ वाले पे देखो, the police asked us about our movement on a, देखो on a night of crime. अब यहाँ पे, अब यहाँ पर एक चीज आप समझ करके देखिएगा, नाइट ऑफ क्राइम की बात की गई, तो जो नाइट ऑफ क्राइम यानी कि वह निश्चित रात है जिस रात क्राइम हुआ, अतः डेफिनेट आर्टिकल आना चाहिए। भाई नाइट ऑफ क्राइम हम उस रात की बात कर रहे हैं जिस रात को क्राइम हुआ, जिस रात को, हम सारी रातों की बात ही नहीं कर रहे, जिस रात को अपराध हुआ हम उसी रात की बात कर रहे हैं। तो डेफिनेट रात हो गई ना, वो डेफिनेट नाइट हो गई। और जब डेफिनेट हो गई यानी कि नाइट ऑफ क्राइम, क्राइम वाली अपराध वाली रात को, तो ये निश्चित है, तो यहाँ पे डेफिनेट आर्टिकल आना चाहिए ना कि इनडेफिनेट। तो ए नहीं आएगा दोस्त, क्या आएगा, दी, दी लगा लो यहाँ पे, दी।
दी के बाद अगले नेक्स्ट देखिएगा, इन साइंस द क्रेडिट, देखो in science the credit goes to a man who convinces the world, not to the man to whom the idea first occurs. पांचवें की अगर हम बात करें, जिस व्यक्ति ने वर्ल्ड को कन्विंस किया, देखो ध्यान से, who convinces the world, जिस व्यक्ति ने वर्ल्ड को कन्विंस किया, इसका मतलब यहां पर वो व्यक्ति भी कैसा हो गया भैया, निश्चित हो गया ना। भाई हम सारे लोगों की बात ही नहीं कर रहे, हम उस व्यक्ति की बात कर रहे हैं जिस व्यक्ति ने दुनिया को कन्विंस किया। तो इसका मतलब यहां पर भी हु कन्विंस द वर्ल्ड या not to the man to whom the idea first occurs, यानी कि यहां पर भी डेफिनेट आर्टिकल दी का प्रयोग होगा, है ना। किसका? डेफिनेट आर्टिकल दी का प्रयोग कर लो बस। ए लो भैया, ये है, और यहां पे ए नहीं आएगा, यानी कि goes to the man, goes to the man. हम एक निश्चित आदमी की बात कर रहे हैं, उस निश्चित आदमी की बात कर रहे हैं जिसने कन्विंस किया the world को, तो ये the man कैसा हो गया, निश्चित हो गया। तो यहाँ पे ए एन आर्टिकल नहीं आएगा, निश्चित डेफिनेट आर्टिकल आएगा, ठीक है। अगला, it is only after the match is over that people realise how exciting it is. हमने तुम्हें बताया था कि यहां किसी निश्चित मैच की बात नहीं की जा रही है, अतः दी का प्रयोग गलत है। भाई कोई निश्चित मैच की बात नहीं की जा रही है, ठीक है, तो यहां पर निश्चित आर्टिकल भी नहीं आएगा, दी का प्रयोग जो है वो गलत है। जब कोई मैच खत्म हो जाता है तब लोग समझ पाते हैं कि मैच कितना एक्साइटिंग था। तो मैच से पहले भाई क्या आना चाहिए, ए एन का प्रयोग किया जाना चाहिए, ए का प्रयोग कर दो। सातवां देखो, of the two sisters she is better. और मैंने तो तुम्हें बता रखा है भैया, बेटर से पहले दी का प्रयोग होगा। क्यों होगा कि अगर दो में से एक का चुनाव किया जाता है तो कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग होता है, जिसके पहले दी का प्रयोग होता है। और यहां पर देखो, आप दी टू सिस्टर्स, दो का अगर चुनाव किया जाए तो कंपैरेटिव डिग्री से पहले, ये जो कंपैरेटिव डिग्री लगी है उससे पहले आर्टिकल दी का प्रयोग होता है, तो she is the better. आप दी टू सिस्टर्स ऐसे भी लिख सकते हो।
आठवां देखो, it is unfortunate enough to lose few friends we make during our school days. तो आठवें की अगर हम बात करें, फ्यू, फ्यू का मतलब क्या होता है? Few of few the few, तुमने देखा होगा few of few the few, few का मतलब नेगेटिव होता है दोस्त, फ्यू का मतलब नेगेटिव होता है। क्या होता है? नेगेटिव होता है। लेकिन भैया हम नेगेटिव की तो बात ही नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, फ्यू से पहले दी का प्रयोग कर दो। यहाँ पर जो कुछ दोस्तों की बात हो रही है, जिन्हें हम स्कूल डेज से दोस्त बना लेते हैं, वो दोस्त निश्चित नाउन है, डेफिनेट आर्टिकल है यहाँ पे। और जब ये डेफिनेट आर्टिकल है तो यहाँ पर बेटा दी आएगा, दी फ्यू, यानी कि it is unfortunate enough to lose the few friends we make during our school days, जिनको हम स्कूल डेज में बनाते हैं, ठीक है, उनको क्या कर देते हैं, खो देते हैं। ये क्या है हमारे लिए, अनफॉर्चुनेट है। तो यहाँ पे जितने भी दोस्त बनाए, इसका मतलब the few, the few, the few, ये तो नेगेटिव है, दी फ्यू। अगला, there were a number of intelligent gentlemen at the party, but it was Mr. Subramaniam, an eminent scientist, who remained a center of attraction. अब देखो यहां पर अगर हम बात करें सेंटर ऑफ अट्रैक्शन से पहले, क्योंकि मिस्टर यहां पर जो इन्होंने करा, ये देखो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है। अब अगर हम सेंटर ऑफ अट्रैक्शन की बात करें तो यहां पर उन्होंने इंडेफिनिट आर्टिकल लगा दिया, अनिश्चित आर्टिकल लगा दिया, जबकि आना क्या चाहिए था भैया, दी आना चाहिए था, निश्चित आर्टिकल आना चाहिए। क्यों आना चाहिए था? क्योंकि मिस्टर सुब्रमण्यम की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? मिस्टर सुब्रमण्यम की बात हो रही है, जो कि एक निश्चित नाउन है। और यहाँ पर तो भाई मिस्टर सुब्रमण्यम अनिश्चित थोड़ा ना, ये तो निश्चित नाउन है। और निश्चित नाउन के लिए हमने क्या बताया कि निश्चित आर्टिकल आएगा तो दी का प्रयोग कर दो। I have been informed that Mr. Sharma, the senior director and the chairman will visit Patna the following month. अब देखो यहां पर क्या बात करी गई है, यहां पर सीधी सीधी बात की गई है कि एक ही व्यक्ति है, और कौन एक ही व्यक्ति है? मिस्टर शर्मा है। देखिएगा मिस्टर शर्मा ही डायरेक्टर है और मिस्टर शर्मा ही कौन है? चेयरमैन भी हैं, यानी कि दोनों व्यक्ति एक ही हैं। तो जब दोनों पद उपलब्ध हैं तो सिर्फ डायरेक्टर से पहले दी का प्रयोग कर दो भाई।
जब मिस्टर शर्मा ही, हमने तुम्हें सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी बताया ये बात कि जब मिस्टर शर्मा एक ही व्यक्ति हैं और जब ये एक ही व्यक्ति हैं भैया, तो हमने कहा इन पे पद दो हैं, एक डायरेक्टर है ये और दूसरा ये चेयरमैन है। यहां पर तो डायरेक्टर से पहले भी दी लगा दिया, चेयरमैन से पहले भी दी लगा दिया, और जब दो नाउन एंड से जुड़े हो और दोनों के पहले दी लगा हो तो व्यक्ति दो होना चाहिए। व्यक्ति कितने होना चाहिए? दो। लेकिन यहां पर तो व्यक्ति एक ही है, और जब व्यक्ति एक ही है तो इसका मतलब दो नाउन तो एंड से जुड़ेंगे, लेकिन आर्टिकल सिर्फ पहले वाले से लगेगा, तो चेयरमैन का आर्टिकल हटा दो। ठीक है, ध्यान क्या समझाया, जब एक ही व्यक्ति के पास दो पद हों तो दोनों पदों को एंड से जोड़ दो और सिर्फ पहले वाले पद से पहले, यानी कि पहला वाला जो रैंक है उससे पहले सिर्फ आर्ट, निश्चित आर्टिकल दी लगा दो बस। ठीक है, अगला ग्यारह नंबर पे, he is the best worker of the factory but unfortunately least paid. तो यहां पर ग्यारह नंबर पे उन्होंने जो बात की है लीस्ट पेड, तो यहां पे लीस्ट को पहले जानो यार, ये लीस्ट क्या होता है। लीस्ट बेटा हमारा होता है सुपरलेटिव डिग्री, लीस्ट होता है भैया हमारा सुपरलेटिव डिग्री। और जब ये सुपरलेटिव डिग्री है, आप जानते हो जब ये भैया सुपरलेटिव डिग्री है तो इससे पहले सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा किसका प्रयोग होता है? आर्टिकल दी का प्रयोग होता है। क्या इन्होंने यहाँ पे आर्टिकल दी का प्रयोग किया? नहीं किया, आप कर लो, बस इतना सा एरर पहचानना है। ठीक है, अनफॉर्चुनेटली दी लीस्ट पेड होना चाहिए। अगला देखो, he has come out with an unique proposal. भैया यूनिक को जरा लिख के देखियो कितना सरल है। यहाँ पे यूनिक को जब आप लिख करके देखोगे तो आपको खुद पता लग जाएगा यार, इधर देखो यूनिक है ना, तो यूनिक या यार अलावा हिंदी का कैसा साउंड है, हिंदी का कैसा साउंड है, स्वर साउंड है या व्यंजन साउंड है? आप कहोगे सर व्यंजन है, और जबकि इंग्लिश में तो ये वॉवल है, ए ई आई ओ यू। तो अगर इंग्लिश के देखोगे ना तो हमेशा कभी क्वेश्चन आर्टिकल पे गलत, आ, हमेशा आपका आर्टिकल पे गलत होगा, कभी सही नहीं होगा, कभी सही नहीं होगा। ध्यान रखना, हमेशा हिंदी में इसका प्रोनाउंसिएशन, इसका मतलब ये हुआ आप उसका साउंड लिख करके देख लीजिएगा कि आखिर इस शब्द का साउंड क्या है। हिंदी में स्वर तो एन, हिंदी में वॉवल, सॉरी हिंदी में व्यंजन तो ए। तो ये स्वर व्यंजन का खेल है बस, और कुछ नहीं। ये समझ गए तो आप ए एन का प्रयोग हमेशा कर ले जाओगे, सही कर ले जाओगे। तो यूनिक यार आला या व्यंजन है तो यहाँ पे एन नहीं आएगा, आ यूनिक आएगा, आ ए का प्रयोग कर दो।
तेरह नंबर देखो भाई, तेरह नंबर हमारा क्या कहता है, when the house was set on the fire नहीं होता भैया, ये फ्रेज ही गलत लिखी है, ये फ्रेज गलत है, ये वाक्यांश गलत है। सेट ऑन फायर होता है, सेट ऑन फायर होता है सही फ्रेज, सही फ्रेज होता है दोस्तों सेट ऑन फायर, आग लगना, सेट ऑन फायर। दी नहीं लगेगा, दी हटा दो यहां से, आर्टिकल दी हटा दो, आर्टिकल दी नहीं लगेगा। देखो लिटिल नॉलेज ऑफ मेडिसिन, अब देखो यहां पे उन्होंने क्या किया, लिटिल नॉलेज, लिटिल का मतलब क्या होता है, ना के बराबर, नेगेटिव है ये, अनकाउंटेबल है, खैर कोई नहीं, आगे भी अनकाउंटेबल नाउन है तो उसके लिए लिटिल यूज हुआ, वेरी गुड। बट हमें ये देखना है कि लिटिल का मीनिंग यहाँ पे क्या है, नेगेटिव है, इसका मतलब ही हुआ उसे मेडिसिन की बिल्कुल नॉलेज नहीं है, नेगेटिव है। लिटिल आ लिटिल यानी कि थोड़ी सी है, और दी लिटिल जितनी भी है उतनी, तो इसका मतलब अब हमें यह डिसाइड करना है लिटिल आएगा, आ लिटिल आएगा या दी लिटिल आएगा, ठीक है। अब आर्टिकल का हमें देखना है, तो यहाँ पे देखो लिटिल का प्रयोग थोड़ा सा के संदर्भ में प्रयुक्त हो रहा है, लिटिल नॉलेज, थोड़ा सी, थोड़ी सी नॉलेज है। अब मेडिसिन that he possess जो भी है उसके पास, prove to be a blessing for him, उसके लिए ब्लेसिंग सिद्ध हुई, when he was a great pain, जब उसे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था। तो इसका मतलब हम यहाँ पर यह डिसाइड कर पा रहे हैं सेंटेंस के माध्यम से तो जो भी उसके पास नॉलेज थी थोड़ी सी, उसकी बात कर रहा है। तो यहाँ पे हम अगर सही यूज करें तो मेडिसिन से पहले डेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग होना चाहिए। डेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग क्यों होना चाहिए, क्योंकि उसके पास जितनी भी नॉलेज थी उतनी, तो जितनी उतनी के सेंस में द लिटिल नॉलेज। और मैंने एक चीज और बताई थी, जब भी दी, दी का प्रयोग हो डेफिनेट आर्टिकल तो उसके आगे एक क्लॉज जरूर जुड़ा रहता है, क्लॉज, क्लॉज में आएगा हमेशा, ठीक है, ये भी एक पहचान। अगला, it was by a mistake, underline कर दो अपने आप, it was by mistake होता है या बाय अ मिस्टेक होता है, भाई सही बताना। ये फ्रेज जो होता है बाय मिस्टेक हो गया मुझसे या बाय अ मिस्टेक हो गया, हमेशा आप कहते हो यार बाय मिस्टेक हो गया, बाय मिस्टेक है ऐसा, तो आ का प्रयोग यहाँ पे नहीं होगा, आर्टिकल ए का प्रयोग गलत है। सोलह नंबर पे देखो, these orders of the manager, एक हमने दी मैनेजर को अंडरलाइन कर लिया, may put the lives of two thousand workers in a danger. देखो हमने तीन चार शब्द यहाँ पे आर्टिकल से रिलेटेड जो है अंडरलाइन किए। तो यहाँ पर हम देखते हैं these order of the manager सही बात है, निश्चित है, बिल्कुल यहाँ पे सही है, आ, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो क्या है 2000 वर्कर्स इन अ डेंजर, अब ये गलत है, इन डेंजर होता है, क्या होता है भैया, इन डेंजर होता है, इन डेंजर होता है, ना कि इन अ डेंजर। तो यहां ही पे गलती है, यानी कि इन अ डेंजर नहीं होगा, इन डेंजर होगा दोस्त, इन डेंजर। अगला अगर हम 17 नंबर की बात करते हैं तो देखिएगा I inspired him to take the heart नहीं होता भाई, टू टेक हार्ट होता है। ये फ्रेज है एक, ध्यान रखना दोस्तों, ये क्या है, एक फ्रेज है, to take heart. To take heart क्या है, एक फ्रेज है। तो सही फ्रेज यही होती है टू टेक हार्ट, ना कि to take the heart. The नहीं लगेगा यहां पे, आर्टिकल दी हटा दो। 18 नंबर पे the most happy marriage, the most happy marriage would be a union of deaf man, a blind woman and a blind woman. भाई एक चीज ध्यान दो, ए एन का प्रयोग कब करते हैं जरा हमें बताओ तो। तो आपने कहा सर सिंगुलर काउंटेबल नाउन हो, सिंगुलर, ये मेरी बात ध्यान रखना, बोले सर सिंगुलर काउंटेबल नाउन हो, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पे यूनियन की बात हो रही, क्या ये यूनियन एक शब्द से यूनियन बनेगी? यहां पे कितने की यूनियन हो रही है? एक डीप यानी कि कोई डीप बहरा व्यक्ति है और एक कोई अंधी महिला है, तो इनकी क्या हुई है, यूनियन की बात हुई है। तो ये जब दो मिलेंगे तभी तो यूनियन बनेगी। तो इसका मतलब ये जो यूनियन है ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन नहीं है, और जब सिंगुलर काउंटेबल नाउन नहीं है तो यहाँ पे एन का प्रयोग, ए एन का प्रयोग नहीं होगा, बल्कि दी का प्रयोग होना चाहिए, दी यूनियन ऑफ। ध्यान रखना, मैंने क्या बताया, यूनियन यहाँ पर सिंगुलर काउंटेबल नाउन नहीं है, ये दो को सिंगुलर नहीं है, ये दो को बता रहा है, एक डीफ मैन को और दूसरा ब्लाइंड वुमेन के यूनियन की बात कर रहा है, ठीक है। जब दो लोगों के यूनियन की बात कर रहा है तो यहाँ पे ये सिंगल नहीं है, ये यूनियन यहाँ पे डबल को शो करेगा, और जब सिंगल होता है तब तो ठीक होता है, सिंगल नहीं है तो यहाँ पे किसका बात करेंगे हम, फिर दी की बात करेंगे दोस्त, किसकी बात करेंगे, दी, क्योंकि यहाँ किसी एक यूनियन की बात नहीं हो रही है।
अगला 19 पे बात करें, John suggested to the children of his village that they should go to school regularly and do their homework sincerely. देखो यहां पर स्कूल की बात की गई है और हमने तुम्हें बताया था स्कूल, चर्च, है ना, टेम्पल, तो ये क्या होते हैं कि जिस उद्देश्य के साथ वो चीज बनाई गई है उसी उद्देश्य के लिए वहां पर जाते हो, तो आर्टिकल नो आर्टिकल, ठीक है। अब देखो अगर स्कूल से तात्पर्य हमारा पढ़ाई करना होता तो स्कूल से पहले हम यहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते। ध्यान से सुनना, अगर स्कूल का अर्थ यहां पर हमारा पढ़ाई करना होता, पढ़ाई से रिलेटेड होता, तो हम स्कूल से पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते, ठीक है, तो हम आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते। अब देखो, George suggested to the children of his village that they should go to, हाँ बिल्कुल यहाँ पे पढ़ाई से ही रिलेटेड है, तो इसका मतलब आर्टिकल दी का प्रयोग नहीं होगा। यहां से दी रिमूव कर दो दोस्त, हाँ स्कूल से पहले आर्टिकल दी रिमूव कर दो। अगला देखो, अगला वाक्य भी कुछ इसी तरीके का है। Some people say that her husband is in the jail. अच्छा, जेल का मतलब यहाँ पे अगर सजा से है, जेल का मतलब मेरे दोस्तों अगर यहाँ पे सजा से है, ठीक है, सजा से है, तो उससे पहले आर्टिकल दी नहीं आएगा, उससे पहले आर्टिकल दी नहीं आएगा। जिस उद्देश्य के लिए वो जेल बनाई गई है उसी उद्देश्य के साथ वहां पर पहुंच गए, सजा होकर के अगर आप कोई जेल में पहुंचते हो तो आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते, ठीक है। सो she lives alone, तो इसका मतलब यहाँ पे जेल अगर सजा है और सही बात है, यहाँ पे सजा का सेंस निकल रहा है, तो यहाँ से आर्टिकल दी हटा दो, दी को रिमूव कर दो मेरे दोस्त। यानी कि जेल से तात्पर्य यहाँ पर क्या है आपका, जेल का प्राथमिक उद्देश्य सजा से अगर होता है तो उससे पहले हम किसका प्रयोग नहीं करेंगे, आर्टिकल का प्रयोग दोस्तों नहीं करेंगे। द ग्रीक पीपल्स, वाह क्या बात है, यहां पर आप समझ करके देखिएगा, पीपल्स का अर्थ होता है विभिन्न नस्ल के लोग, पीपल्स का मतलब ही होता है मेरे बच्चे विभिन्न नस्ल के लोग, यानी कि राष्ट्र। पीपल मीन्स लोग, पीपल्स मीन्स राष्ट्र। ध्यान से सुनो, पीपल मीन्स लोग, ये प्लूरल वर्ड है पीपल। अब अब प्लूरल को भी प्लूरल कर दिया तो ये अपना सेंस बदल देगा, राष्ट्र या विभिन्न, विभिन्न नस्ल, नस्ल के लोग, ये इसका मीनिंग हो जाएगा, ठीक है, विभिन्न नस्ल के लोग। तो the Greek peoples नहीं होना चाहिए दोस्त, दी ग्रीक्स कर दो। यहां पे दो तरीके से इसके एरर को आप सीख ठीक कर सकते हो। देखो यहां पर दो तरीके से आप इस एरर को ठीक कर सकते हो, या तो आप दी ग्रीक्स कर दो, दी ग्रीक्स कर दो तो भी ठीक हो जाएगा। दी ग्रीक्स लिखने से भी बेटा ठीक हो जाएगा, या दी ग्रीक प्यूपिल कर दो, या फिर इसको ऐसे कर लिख दो, दी ग्रीक प्यूपिल्स की जगह पर प्यूपिल कर दो, दी ग्रीक प्यूपिल कर दो, ये दोनों तरीके से ठीक हो जाएगा वाक्य, ठीक है, दोनों तरीके से, चाहे दी ग्रीक्स कर दो ये भी ठीक है, चाहे दी ग्रीक प्यूपिल्स की जगह पर प्यूपिल कर दो, ठीक, ध्यान बनाए रखना। 22 नंबर पे देखो, <coughs> यहाँ पे his father asked him to go to the temple. हमने कहा जब टेम्पल जिस उद्देश्य के लिए वो टेम्पल बना है उसी उद्देश्य के साथ वहां पर अगर आप जाते हो तो उससे पहले आर्टिकल दी का प्रयोग नहीं होता। जैसे स्कूल शब्द है, अगर आप वहां पर पढ़ाई करने के लिए जाते हो तो आपका दी का प्रयोग नहीं होता। जैसे मान लीजिए हमने अभी अभी बताया था बैग टांग करके जा रहे हो तो स्कूल में पढ़ने ही जा रहे होंगे, लेकिन अगर आपके पापा वहां स्कूल में जाते तो वो पढ़ने थोड़े ना जा रहे हैं, हो सकता है वो प्रिंसिपल से मिलने जा रहे हो, मुलाकात करने जा रहे हो, हो सकता है वो आपकी फीस जमा करने जा रहे हो, हो सकता है पेरेंट टीचर मीटिंग में जा रहे हो, लेकिन जिस उद्देश्य के लिए वो स्कूल बना है उस उद्देश्य से वो पढ़ने नहीं जा रहे हैं, पढ़ाई के सेंस में नहीं जा रहे हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप स्कूल, चर्च, ठीक है, टेम्पल, जेल, इनसे पहले आप दी का प्रयोग कर सकते हो। लेकिन जिस उद्देश्य से वो चीज बनी है उसी उद्देश्य से उसके अंदर अगर जा रहे हो आप, तो आप किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं करोगे दोस्तों। तो यहां पर देखो, his father asked him to go to the temple, यहां पे टेम्पल पूजा के अर्थ में है, पूजा के अर्थ में है, और जब पूजा पाठ के अर्थ में है तो आर्टिकल दी का प्रयोग नहीं होगा भाई, ठीक है। एवरी मॉर्निंग आर्टिकल किसका, दी का प्रयोग नहीं होगा, क्योंकि यहां पर भाई टेम्पल से तात्पर्य क्या है, टेम्पल से मतलब क्या है, पूजा है। और जब टेम्पल से मतलब भाई पूजा है तो मैं तो तुम्हें बता चुका हूं कि भाई आर्टिकल का प्रयोग मत करो। देयर वाज लिटिल मिल्क, अब देखो इन दी रेफ्रिजरेटर, ध्यान से सुनना, देयर वाज लिटिल, इस लिटिल का मतलब होता है नेगेटिव, यानी कि बिल्कुल नहीं, नेगेटिव है। Little milk in the refrigerator, she gave it, उसने उस दूध को दे दिया, टू हर क्राइंग सन, अपने रोते हुए बच्चे को। अब जरा ये सोच करके देखो यार, जब रेफ्रिजरेटर पे लिटिल का प्रयोग हुआ तो फिर इसका मतलब नेगेटिव है, तो नेगेटिव तो होना नहीं है। अब देखो इसके आगे मिल्क लगा है, मिल्क अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है, और जब मेरे दोस्त ये अनकाउंटेबल नाउन है तो ए एन का भी प्रयोग नहीं होगा। किसका प्रयोग नहीं होगा, ए एन का भी प्रयोग नहीं होगा, क्योंकि ये काउंटेबल नाउन के लिए आता है, ठीक है, तो ए भी नहीं आएगा। तो इसका मतलब क्या आना चाहिए था, दे लिटिल आना चाहिए, दे लिटिल क्या आएगा, दे लिटिल।
लेकिन एक मिनट और भी अच्छा, सॉरी हमारा दिमाग गलत जगह पे पहुंच गया, माफ करना। हमें मिल्क को तो देखना ही नहीं, हमें देखना है लिटिल को, सॉरी लिटिल को देखना है। अब मैं देखता हूं क्या, there was little, a little, the little, a little, the little, a little होना चाहिए, यानी कि जो भी थोड़ा सा दूध था, थोड़े से के सेंस में है दोस्तों, जो भी थोड़ा सा दूध था वह उसने रोते हुए बेटे को दे दिया। तो there was a little milk, आ कर लो, a little, a little milk, a little milk, माफ करना आ लिटिल लगा लीजिएगा, आ लिटिल मिल्क। 24 नंबर पे देखो, he leads a very luxurious life, so he goes to every part of India by a car नहीं होता भैया, बाई अ कार नहीं होता दोस्त, सही प्रयोग होता है by car, by bus, by train, by motorcycle. तो बाई कार, बाई कार, इसके बीच में आर्टिकल नहीं आएगा, आर्टिकल नहीं आएगा साथियों। नेक्स्ट देखो क्या है हमारा, thanks to an effort, effort and persistence of the doctors, the victims of the blast have been able to start a normal life again. मतलब क्या हुआ 25 में, 25 में वो सीधे सीधे कहता है effort, thanks to an effort. यहां क्या एक एफर्ट की बात हो रही है? नहीं भाई, यहां एक एफर्ट की बात ही नहीं हो रही, ठीक है। तो thanks to the effort, to the, N की जगह पर दी कर लीजिएगा, दी। 16 नंबर देखो, 26 नंबर देखो, 26 में क्या गया देखो, ये तो बहुत सरल है, क्या अपने आप कर सकते हो। An in an hours time होगा, तो देखो यहां पर यह मैं तुम्हारे लिए दे रहा हूं, यहां पे ए का प्रयोग होगा या एन का प्रयोग होगा, इसे हावर्स टाइम है या आवर्स टाइम पढ़ा जाता है। तो यहां से आवर से पहले ए का प्रयोग होगा या एन का, आपको कमेंट करना है इसका, ठीक है। 27 नंबर देखो, terrorist organisation kill innocent people to spread a violence. अब देखो 27 नंबर की अगर हम बात करते हैं तो वायलेंस काउंटेबल नहीं है। अगर वायलेंस हमारा काउंटेबल होता ठीक है, तो हमारा ए एन बिल्कुल सही था। वायलेंस वर्ड हमारा अनकाउंटेबल नाउन है, और जब ये मेरे दोस्त अनकाउंटेबल नाउन है तो इससे पहले ए एन का प्रयोग नहीं होगा। ठीक है, ए एन का प्रयोग नहीं होगा, हटा दो। 28 नंबर पे होल वर्ल्ड is, अब देखो होल वर्ल्ड is नहीं, दी होल वर्ल्ड यूज करेंगे, तो होल से पहले किसका प्रयोग कर लो, definite article the, the whole world is. ठीक है, 29 नंबर पे देख लो, the answer to the all sufferings of human beings lies in the science. अब देखो ये साइंस है, ये क्या है, सब्जेक्ट का नाम है। मेरे दोस्त एक एक चीज समझना, यहाँ पर किसका, ये साइंस सब्जेक्ट का नाम है, और जब ये सब्जेक्ट का नाम है तो तुमने पढ़ रखा होगा कि सब्जेक्ट के नाम से पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, हटा दो, यहाँ पे दी लगा दिया है तो दी को रिमूव कर दो, दी को भाई यहाँ से रिमूव कर दो, दी का प्रयोग नहीं होगा। अगला देखो next, the police should exercise their authority with, देखो फिर से लिटिल आ गया, लिटिल बिट ऑफ सेंसिटिविटी, तो लिटिल का मतलब होता है नेगेटिव, यानी कि ना के बराबर उन्होंने बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं की, इसका मतलब ये होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए लिटिल का मतलब नेगेटिव है, जबकि यहाँ पे सेंस थोड़ी सी का आ रहा है, तो थोड़ा सा का सेंस आ रहा है, तो आ लिटिल का प्रयोग कर लो, a little, a little bit of, a little bit of. अगला, this is most important lesson which we will have to study every very carefully. अब यहां पर जरा एक बार देख करके देखो, 31 नंबर पे क्या कहा जा रहा है, मोस्ट क्या है यहाँ पे, बोले सर मोस्ट क्या है, ये सुपरलेटिव डिग्री है, मोस्ट क्या है हमारी सुपरलेटिव डिग्री है, और तुमने देखा होगा जो भी हमारी सुपरलेटिव डिग्री होती है, सुपरलेटिव डिग्री से पहले किसका प्रयोग होता है, बोले भैया दी का प्रयोग होता है। क्या हुआ, नहीं, बस कर लो फटाफट, इतना सा करना है, चीजों को बस थोड़ा सा डिटेक्ट कर लो अपने आप चीजें। भाई देखो टाइम स्पेंड करना शुरू कर दो, जितना किसी भी काम में आप जितना टाइम दोगे, ठीक है, वो आपको धीरे धीरे उतना परफेक्ट बनाता जाएगा। तो सबसे पहले आप टाइम स्पेंड करना सीखो, ठीक है, कि हर चीज में देखो भगवान के घर से परफेक्ट होकर के कोई नहीं आता, हर एक व्यक्ति इस धरती पे आकर ही मेहनत करके परफेक्ट बनता है। जो जितना मेहनत कर ले जाता है, जो जितना टाइम स्पेंड कर देता है चीजों पर, वो उतना परफेक्ट होता चला जाता है। अगला उन्होंने कहा बत्तीस नंबर पे दी गंगेश, देखो यहाँ पे बत्तीस नंबर पे कहा गया है भाई दी गंगेश सही लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। Is the North India, what Krishna, Krishna भी तो एक नदी का नाम है, कृष्णा भी तो मेरे दोस्त एक नदी का नाम है, और जब ये एक नदी का नाम है तो इससे पहले भी तो दी का प्रयोग होना चाहिए, तो लगा दो दी, ठीक है। अगला तैतीस नंबर पे देख लो, तैतीस नंबर के बात करें तो I like to travel by the air नहीं होता, बाई एयर होता है, बाई एयर। यहाँ पे दी नहीं भाई, आ, सही फ्रेज होता है बाई एयर, बाई एयर, ठीक है। हाँ, बाई एयर का मतलब हवाई जहाज से। The chairman and the trustee, देखो दोनों के आगे दी लगा है, ट्रस्टी के आगे भी दी लगा है और यहाँ पर चेयरमैन के आगे भी दी लगा है, ठीक है। इसका मतलब दो अलग-अलग व्यक्ति हो गए। इसका मतलब क्या हो गया दोस्त, दो अलग-अलग व्यक्ति हो गए। और वाक्य से क्या पता लगता है कि दोनों पद एक ही व्यक्ति में शामिल हैं। देखो पढ़ो आगे, बाज यहाँ पे देखो सिंगुलर है, और जब वर्ब सिंगुलर है तो हमें पता लग रहा है कि दोनों, और इधर देखो पॉजिटिव केस भी हमारा सिंगुलर है, पॉजिटिव एडजेक्टिव जो लगा हुआ है वो भी सिंगुलर लगा हुआ है, तो इससे हमें क्लियर पता लग गया आगे वाक्य से। और यहां पर देखो इन दोनों के लिए ही ये भी सिंगुलर लगा हुआ है, तो हमें सब कुछ पता लग रहा है कि ये दोनों व्यक्ति अलग-अलग नहीं है, एक ही है। और जब एक ही है तो हमने क्या बताया कि अगर व्यक्ति एक हो और उसके लिए दो पद आए तो सिर्फ एक से पहले ही आर्टिकल दी का प्रयोग होता है, पहले से पहले, इससे पहले नहीं होगा। तो यहाँ का जो दी आर्टिकल है उसे हटा दो, बस इतना करना है। पैंतीस नंबर पे देख लो, पैंतीस नंबर पे क्या है, She found herself in a trouble. अब आप बताओ, आप देखते ही पहचान लोगे कि नहीं पहचान लोगे भैया? आराम से पहचान लोगे, तुरंत पहचान लोगे कि ट्रबल कैसा नाउन है हमारा, अनकाउंटेबल नाउन है। और जब ये अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल है तो ए एन का प्रयोग उससे पहले नहीं होगा, क्योंकि ए एन का प्रयोग काउंटेबल नाउन से पहले होता है। तो यहां पे भैया ए एन यहां से हटा दो, ठीक, सही हो गया वाक्य, वाक्य सही हो गया। छत्तीस नंबर का देख लो, छत्तीस पे उन्होंने कहा all the people of India know that Gandhi ji was a very wise and a noble soul. देखो गांधी जी तो यहाँ पर एक ही व्यक्ति हैं, बड़ा ध्यान से देखना, गांधी जी तो एक ही सिंगल पर्सन है, और जब ये सिंगल पर्सन है, इन सिंगल पर्सन के, के लिए गांधी जी के लिए दो एडजेक्टिव यूज हुए हैं। नंबर एक बात ये बताई गई गांधी जी वाइस, और दूसरा एडजेक्टिव इनके लिए यूज हुआ, दूसरी विशेषता यूज हुई सोल, नोबल सोल। तो जब एक ही व्यक्ति के लिए हमने क्या बताया, जब एक ही व्यक्ति की दो विशेषताओं का उल्लेख हो रहा हो तो हम आर्टिकल का सिर्फ एक के पहले, पहले वाले के पहले यूज करते हैं। अब देखो वाइज और नोबल सोल, यहां पर भी ए आर्टिकल लगा है और दोस्त यहां पर भी ए आर्टिकल लगा है। हमने कहा दोनों विशेषताओं को एंड से जोड़ दो, दोनों विशेषताओं को एंड से जोड़ दो, और पहले वाली विशेषता के आगे ए का प्रयोग सही होता है तो ये तो सही है, लेकिन ये गलत है। अगर यहाँ पे व्यक्ति दो होते तो ये दोनों सही थे, ठीक है। तो ए वाला आर्टिकल यहां से हटा दो। अगला, अगर हम सैंतीस नंबर पे बात करें, the man is the only creature okay that is endued with the art of humour. अब यहां पर देखो, अगर सैंतीस नंबर की बात करें, मैन, अब जो आदमी है ओनली क्रिएचर, तो यहां पर इसका किससे है, मानव जाति से हो गया भैया। देखो man is the only creature, यहां पे मैन का मतलब आदमी नहीं है, मैन का अर्थ यहां पे क्या हो गया, मानव जाति हो गया। अब जब ये सभी मानवों के लिए यूज हो रहा है, मानव जाति के लिए यूज हो रहा है, तो निश्चित क्यों कर रहे हो इस आदमी को? अरे भैया अब तो निश्चित करने की जरूरत नहीं है, वाइड सेंस में इसका प्रयोग हो रहा है, मानव जाति के अर्थ में इसका प्रयोग हो रहा है, तो दी का प्रयोग नहीं होगा भाई। अगर दी का प्रयोग कर दोगे तो हम किसी निश्चित व्यक्ति की बात करने लगेंगे। अड़तीस नंबर पे देखो, it is very difficult to find out the number of the creatures living on the earth. तो देखो क्रिएचर्स, अब यहां पर देखो the number of, a number of, the number of, the number of का प्रयोग बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। दी नंबर ऑफ का अगर प्रयोग हो चुका है तो क्रिएचर से पहले दी का प्रयोग नहीं होगा भाई। अगर नंबर ऑफ से पहले दी का प्रयोग कर चुके हो तो दी क्रिएचर यानी कि क्रिएचर से पहले दी लगाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है।
चलो अगला देखो भाई 39, while climbing the hill, यानी कि to his amazement the poor man found the boxes of pearls. अब यहाँ पे देखो कोई भी पुअर मैन है ये, इस पुअर मैन को ये मोतियों का बॉक्स मिला। अब जब पर्ल्स का बॉक्स मिल गया तो इसका मतलब क्या इसे पहले से जानकारी थी जो डेफिनेट आर्टिकल दी लगा दिया, निश्चित आर्टिकल डी लगा दिया। अरे भाई इस व्यक्ति को इसने पाया, जैसे हमें कोई चीज खोई, किसी की कोई चीज खो गई और वो हमें मिल गई, अचानक रास्ते से जा रहे थे, क्या हमें पहले से जानकारी होती है कि ये चीज यहाँ पर होगी तो यहाँ पर अचानक से किसी के रुपए गिरे हुए मिल जाते हैं। हमें पहले से जानकारी नहीं होती कि इस रास्ते से जाएँगे किसी के पैसे गिरे हुए मिलेंगे, ठीक है। तो वैसे यहां पर आप समझ लीजिएगा, इस पुअर मैन को जब उसने ये मिला, किसका, मोतियों का बॉक्स जब उसको मिला, क्या उसे पहले से जानकारी थी? नहीं। जब पहले से जानकारी नहीं थी तो डेफिनेट आर्टिकल भैया दी भी नहीं आएगा, ध्यान रखना। बस ये चीजें थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है यहाँ पे। तो क्या आना चाहिए, अब बॉक्स ऑफ पर्ल्स का सही प्रयोग कर दीजिए भाई, क्या दी की जगह पे अ बॉक्स ऑफ पर्ल्स, ठीक है। अगला 40 नंबर पे, the blast drills the lives of many people but an year. अब देखो हम तो तुरंत से यहां पे समझ लीजिएगा, अब ईयर से पहले किसका एन का प्रयोग होता? अरे नहीं होता, किसका होता? ए का। क्यों होता? क्योंकि इसका लिखकर भी देख लो क्या लिखा जाता है, इसके कौन से हिंदी शब्द से शुरुआत होती है। तो भैया आप इसको अगर ऐसे करके लिखने की कोशिश कर रहे हो तो मत लिखिएगा, मत लिखिएगा। बड़ी ई से या छोटी ई से इसका उच्चारण शुरू नहीं होता, बल्कि या से इसका उच्चारण शुरू होता है। किससे शुरू होता है दोस्त? या से उच्चारण शुरू होता है। और जब या से उच्चारण शुरू होगा तो या अलावा एक आर्टिकल ए का प्रयोग सही है, आर्टिकल ए का प्रयोग सही है। 41 नंबर पे cowards die several times, the braves die but once. अब यहां पे देखो, यहां पे उन्होंने किसकी बात की है, ध्यान से समझना कि कावर्ड्स डाई सेवरल टाइम्स, तो कॉवर्ड्स डाई ये अनकाउंटेबल नाउन है और इसको सही है, ठीक है। यहां पर कॉवर्ड्स ठीक है कि कायर कई बार मरते हैं। दी ब्रेव, देखो अब यहां पे गलती, ये भी तो एक एडजेक्टिव है ब्रेव। सुनो, एडजेक्टिव है। और हमने तुम्हें एक जगह पर बताया था जब किसी एडजेक्टिव को एज अ नाउन प्रयोग किया जाए, जब किसी एडजेक्टिव को एज अ नाउन यूज किया जाए और उससे पहले दी लग जाए तो वो प्लूरल कॉमन नाउन बनता है। हमने क्या बताया, जैसे पुअर, पुअर हमारा एडजेक्टिव है, अगर हम इससे पहले ऐसे लिख दें दी पुअर तो इसका मतलब अब ये एडजेक्टिव नहीं रहा, अब ये नाउन बन चुका है। और जब ये, क्योंकि ए एन दी का प्रयोग नाउन के लिए होता है, और जब ये नाउन बन चुका, यानी कि कौन सा नाउन बन चुका, प्लूरल कॉमन नाउन बन चुका है। अब ये, अब ये दोस्त बन चुका है प्लूरल कॉमन नाउन बन चुका है। और जब ये प्लूरल कॉमन नाउन बन चुका है तो हमें फिर से दी पुअर्स लिखने की जरूरत नहीं है। ये जब पहले से ही प्लूरल है तो क्या दोबारा यस लगाने की आवश्यकता है? नहीं। सेम उसी तरीके से मेरे दोस्त जो ब्रेव शब्द है, मैं यहां लिखता हूं, ये जो ब्रेव शब्द है ये एडजेक्टिव है हमारा, और इससे पहले अगर दी लगा दिया तो ये प्लूरल कॉमन नाउन बन गया। क्या हमें दी ब्रेव्स करने की आवश्यकता है? नहीं है, तो ब्रेव्स नहीं होगा, दी ब्रेव होगा। क्या होगा दोस्त? दी ब्रेव। अगला बयालीस नंबर पे देखो, बयालीस नंबर की कहानी क्या है। बयालीस नंबर कहता है अकबर बिकेम, ओ यहां से देखो भैया, इसका उच्चारण हेयर नहीं होता, क्या होता है? ए से होता है। और जब ए से होगा ये ए आई ओ, तो हमने क्या बताया, कैसा साउंड है, कैसा साउंड है? बोले सर बॉबल साउंड है। जब बॉबल साउंड है हिंदी का तो एन का प्रयोग होगा। किसका प्रयोग होगा? एन का प्रयोग होगा। ठीक है, एन, एन लगा लो भैया। Next, the both brothers, the both brothers are safe now and are recuperating. तो देखो यहां पर बोथ के बाद हमने क्या, दी बोथ ब्रदर होता है या बोथ दी ब्रदर्स होता है। देखो हमने बोथ और आल का कॉन्सेप्ट बताया था, भूलो मत। बोथ और आल के बाद हमेशा दी का प्रयोग होता है, इनके बाद हमेशा दी का प्रयोग होता है। ठीक है, both the man, both the boys, both the girl, all the boys, तो इनके बाद। और यहां पे देखो बोथ तो यह लगा और दी पहले लगा दिया, जबकि इसके बाद यहां पर आना चाहिए both the brothers, both the brothers. Position का एरर है। चवालीस नंबर पे देख लो क्या है। When the principal enter the classroom all boys, तो ऑल बॉयज नहीं होता, ऑल बॉयज नहीं होगा, ऑल दी बॉयज। अब ऑल बॉयज का मतलब दुनिया भर में जितने भी लड़के हैं वो सभी। अरे भाई जब ये प्रिंसिपल साहब किसी कमरे में क्लासरूम में एंटर करे होंगे तो उतने ही लड़के खड़े हुए होंगे, निश्चित निश्चित उतने ही लड़के खड़े हुए होंगे जितने उस कक्षा में बैठे हैं।
तो ऑल दी बॉयज होना चाहिए, all the boys, definite article the का प्रयोग कर लो, ऑल के बाद दी, यानी कि उतने ही लड़के खड़े होंगे जितने उस क्लास में बैठे, ना कि सभी, तो ऑल दी बॉयज। 45 नंबर पे देखो, फादर इन हिम, ये भैया father in him, mother in him, ठीक है, टीचर इन हिम, इस तरीके के अगर कहीं आ जाए तो ध्यान बनाए जी, बना लीजिएगा कि <coughs> दी का प्रयोग होता है, ठीक है, किसका? दी का प्रयोग होता है, क्योंकि दी फादर इन हिम होना चाहिए, दी मदर इन हिम। जब किसी व्यक्ति के अंदर मौजूद किसी व्यक्तित्व का उल्लेख करना हो तो उससे पहले आर्टिकल दी का प्रयोग होता है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति के अंदर मौजूद उस व्यक्तित्व को, उसके अंदर मातृत्व शक्ति है, मातृत्व है, तो उसके गुण को अगर डिफाइन करना है तो ऐसी कंडीशन में उससे पहले article the, the father in him, the mother in him, the teacher him, उसके अंदर का शैतान जाग गया, उसके अंदर का पिता जाग गया, उसके अंदर का मातृत्व जाग गया, उसके अंदर का टीचर जाग गया। तो भैया ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, उससे पहले दी का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? दी, आर्टिकल दी कर लो भैया। ऐसी कभी भी स्ट्रक्चर हो, the father in him, the mother in him, the teacher in him, ठीक है, तो दी का प्रयोग होता है। अगला अगर हम बात करें, अगला अगर हम बात करें तो सेम बिल्कुल 45 की तरह पर है 46 भी, ठीक है। लेट जज इन यू, ठीक है, तो जज इन यू आया तो हमने क्या बताया, ऐसी कंडीशन में हमेशा किसका प्रयोग करते हैं, दी का प्रयोग करते हैं। तो जज से पहले दी, उसके अंदर का जज है ना, तो दी का प्रयोग कर लो, दी का प्रयोग कर लो, क्योंकि किसी व्यक्ति के अंदर मौजूद किसी व्यक्तित्व का उल्लेख करना हो तो उससे पहले किसका प्रयोग करते हैं भैया, दी का प्रयोग करते हैं। 47 नंबर देख लो, my teacher said that sun is a star. अब देखो यहां पर sun is a star, sun क्या है, यूनिक है, इस दुनिया में अकेली है, भौगोलिक पिंड है, और ऐसा भौगोलिक पिंड जो इस दुनिया में अकेला हो, ठीक है, तो उससे पहले हम डेफिनेट आर्टिकल दी का प्रयोग करते हैं। डेफिनेट आर्टिकल दी सन लिखा होना चाहिए, क्या होना चाहिए भैया, दी सन होना चाहिए। 48, due to its beauty Kashmir is known as the Switzerland. हमने बताया जब किसी की तुलना, हमने क्या बताया, <coughs> माफ करना, देखो ड्यू टू इट्स ब्यूटी, अपनी ब्यूटी के कारण कश्मीर इज नोन जाना जाता एज स्विट्जरलैंड। देखो ये भी हमारा प्रॉपर नाउन है, ये भी हमारा प्रॉपर नाउन है, लेकिन जब किसी प्रॉपर नाउन को कॉमन नाउन की तरह यूज किया जाए तो उससे पहले हम किसका प्रयोग कर देते हैं, दी का प्रयोग कर देते हैं। और यहां पर स्विट्जरलैंड नहीं है भाई, बात तो हम कश्मीर की कर रहे हैं ना, यहां पर तो ये प्रॉपर नाउन है ही है हमारा कश्मीर। बात तो हम कश्मीर को जो है भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है, कश्मीर को भारत का स्विट्जरलैंड। इसका मतलब जो चीजें, जो ब्यूटी स्विट्जरलैंड की है, आप कश्मीर में जाकर के देख लो, स्विट्जरलैंड जाने की जरूरत ही नहीं, वही ब्यूटी कश्मीर में है। जैसे तुम्हें एक बात बताएं, कभी-कभी कहा जाता है कि Kalidas is the Shakespeare of India. तो देखो यहाँ पे शेक्सपियर हमारा प्रॉपर नाउन है, लेकिन फिर भी हमने उससे पहले दी का प्रयोग किया। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो उपलब्धि, जो फेम, जो प्रसिद्धि विलियम शेक्सपियर की इंग्लैंड में है, वही प्रसिद्धि, वही फेम कालिदास की भारत में है, वही रिप्यूटेशन। तो इसका मतलब ये हुआ कि तभी हमने वहां पर क्या करा कि प्रॉपर नाउन से पहले कस-, आ, Kalidas is the Shakespeare of India, तो देखो दी यूज कर लिया, सेम वही कॉन्सेप्ट यहां पर भी है। 48 के बाद 49 नंबर पे जाओ। मोस्ट ऑफ द पीपल, अगर हम मोस्ट ऑफ द पीपल की बात करें ऑफ साउदर्न इंडिया, जो साउदर्न इंडिया है, डोंट नो दी हिंदी। अरे भैया सब्जेक्ट, ये हिंदी क्या है हमारा लैंग्वेज है यहाँ पे, ना कि सब्जेक्ट। और लैंग्वेज है डोंट नो दी हिंदी, सही बात है, लैंग्वेज है। जब ये लैंग्वेज है तो उससे पहले दी का प्रयोग नहीं होगा, तो हिंदी से पहले दी का प्रयोग हटा दो। जब भाषा है तो भाषा से पहले हम दी का प्रयोग नहीं करेंगे भाई। He went for the lunch at 1 PM and then returned. तो यहां पर देखो लंच से पहले दी का प्रयोग नहीं होगा, लंच, लंच से पहले दी का प्रयोग नहीं होगा, हटा दो, ठीक है। The honesty is a virtue, यहां पे ऑनेस्टी क्या है, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ऑनेस्टी क्या है हमारा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। और जब ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है दोस्त, तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन से पहले दी का प्रयोग नहीं होता, हटा दो दी, दी रिमूव कर दो, दी रिमूव कर दो। Every morning the sun rises in the east, कोई एरर है? 52 नंबर पे कोई एरर है?
बिल्कुल एरर है। हमने कहा राइजेज इन ईस्ट नहीं होता, डायरेक्शन है, और डायरेक्शन के नाम से पहले, दिशाओं के नाम से पहले आर्टिकल दी का प्रयोग होता है। दिशाओं के नाम से पहले आर्टिकल दी का प्रयोग होता है, लेकिन कब? जब उससे पहले एक आर्टिकल भी लगा हो, ध्यान रखना, आर्टिकल भी लगा हो। बावन के बाद तिरपन नंबर पे देखो, तिरपन नंबर पे देखो, ही एज, देखो बेस्ट हमारी सुपरलेटिव डिग्री है, ये हमारी सुपरलेटिव डिग्री है, और जब ये दोस्त हमारी सुपरलेटिव डिग्री है तो सुपरलेटिव डिग्री से पहले दी का प्रयोग होना चाहिए, आर्टिकल दी का प्रयोग कर दो, the best player in India. चौवन नंबर पे देखो, <coughs> चौवन नंबर पे देखो क्या कहा जा रहा है, व्हेन आई मेट हिम, है ना, when I met him the couple of days back he was writing a new book. तो भैया यहां पर देखिएगा, he was writing a new book, the couple of नहीं होगा, दी कपल नहीं होगा, अ कपल ऑफ डेज, ठीक है, अ कपल होना चाहिए, अ कपल, दी का प्रयोग नहीं होगा भाई, दी रिमूव कर दो, दी की जगह पर ए का प्रयोग कर लो, ठीक है, ए का प्रयोग कर लो, दी को हटा दो और दी की जगह पर ए लगा दो, ठीक है, तभी आपका ये वाक्य हमारा कैसा हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये 54 सेंटेंसेस का हमने प्रैक्टिस कराया आपको, ठीक है, थोड़ा तेजी से कराया, जल्दी जल्दी कराया, जिससे कि वीडियो बहुत लंबा ना हो। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।